हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मेरा नाम है हिमांशु और मैं स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं RAJ COMICS में PRATHAM BHOKAL SERIES की कॉमिक PRATHAM BHOKAL का दूसरा और अंतिम भाग। वो तो वैसे भी कुमला जाएगी जब तुम हमारी दासियां बनोगी। <laughs> उफ। <laughs> आ, स्वर्ण रक्षक मदद करो। साय साय थोर थोर। स्वर्ण पाशों ने दैवत्यों की टांगों को जकड़ लिया। स्वर्ण रक्षकों ने दैवत्यों को भूमि पर खींच लिया। उफ, दुष्ट दैवत्यों का अंत कर दो। आह, स्वर्णियों स्वर्णियां भी भूमि पर आ गिरी। पहले ये रक्षक शिठ के नरभक्षी स्याह थपेड़ों से तो बच लें। <laughs> स्याह थपेड़े स्वर्ण रक्षकों के शरीर से जा के थप थप थप। उफ, ये क्या भला है? ओह, नरभक्षी स्याह थपेड़े हमें ढकते जा रहे हैं। यह हमें अपना ग्रास बना रहे हैं। नरभक्षी धप्पों ने उन्हें अपना शिकार बना लिया। स्वर्ण रक्षक अंधकार में विलीन हो गए। <laughs> यदि हम चाहें तो तुम्हें भी स्याह थपेड़ों के काजल समान गहरे अंधकार में विलीन कर दें, किंतु तुम्हें तो हम अपनी दासियां बनाएंगे। <laughs> हमें छोड़ दो, स्वर्ण रश्मियों को हम तक पहुंचने दो। पहले हम तो तुम तक पहुंच जाएं। <laughs> खबरदार! ओह, स्वर्णलोक के दूसरे रक्षक अग्नि कटाक्ष आ गए। हमें अग्नि से भयभीत करना चाहते हो? <laughs> भैया अंगार, इनसे तो तुम ही निपट लो। करना क्या है, इनके कटाक्ष नामक अस्त्रों की अग्निधार को ही खींच लेता हूं। <laughs> अब देखता हूं कि ये अग्निधारक मेरे प्रहारों का सामना कर पाते हैं या नहीं। आह! चलो ये ले चलो इन स्वर्णियों को। <laughs> सूर्योदय का समय निकलता जा रहा है। लगता है हमें स्वर्ण रश्मियां नहीं मिल पाएंगी। हमें ऊर्जा प्रदान करने वाले तारे धूमिल हो रहे हैं। आह, स्वर्ण रश्मियों के बिना हम शव समान ही रह जाएंगी। अब कौन करेगा हमारी रक्षा? ओ ये क्या, देवत्व द्वारा फैलाए गए काले धब्बे छट गए। आह, स्वर्ण स्वर्णिम किरणें हमारे काया को स्पर्श कर रही हैं। हमारी काया का तेज बढ़ने लगा है। हमारे बंधन भी टूट गए। ये चमत्कार कैसे हुआ? किसने किया ये सब? हमने। सप्तऋषि? हे सप्तऋषि, आपको प्रणाम हो। तुम निर्भय होकर स्वर्ण रश्मियों का स्नान करो। अतर, अंगर, लस्या, पुले, कृत्य, शेठ, भृगुण, तुम्हें हमने अपनी संतानों के रूप में स्वीकार किया था, किंतु हमारी शिक्षाओं का ऐसा प्रतिफल तुम हमें दोगे यह हमने स्वप्न में भी नहीं सोचा था। हमने तुम्हें ब्रह्मांड के हित हेतु प्रेम, परोपकार, धर्म, कर्तव्य, तपस्या, योग, यज्ञ, युद्ध, शस्त्रास्त्र की जो शिक्षाएं दी, तुमने ऐसा दुष्कर्म कर सबको कलंकित कर दिया। तुमने सिद्ध कर दिया कि तुम शैतान स्याह विवर की पुत्रियों की दुष्ट संतान ही हो। इस कृत्य के पश्चात हम तुम्हें दंड स्वरूप ये शाप देते हैं कि जब भी हमसे सीखी शक्तियों का उपयोग करोगे उसी क्षण तुम्हारी मृत्यु हो जाएगी।
स्याविवर से उसकी पुत्रियों में, पुत्रियों से तुम में और तुमने, तुमसे भी तुम्हारे तमो राक्षसी अवगुण तुम्हारी संतानों को प्राप्त होंगे। और चूँकि तुम हमारे भी पितृ, अतः हमारा दिव्य ज्ञान एवं शक्तियाँ भी तुम्हारी संतानों को सता ही मिल जाएँगी। अपने राक्षसी स्वभाव के कारण हमारी शक्तियों का वे भी दुरुपयोग ना कर सके। अतः अब तुम संतान उत्पन्न करने की क्षमता भी खो दोगे, ताकि भविष्य में तुमसे ब्रह्मांड में शैतानों की उत्पत्ति ना हो। कृपया हमें क्षमा करें पिताश्री, अपना शाप वापस ले ले। शाप को लौटाया नहीं जा सकता। इतना कहकर सप्तऋषि अंतर्धान हो गए। शिठ क्रोध से विफर गया। सप्तऋषियों की शिक्षाएँ समाप्त होने के पश्चात अपनी माताओं से भेंट करने जा रहे थे। सोचा था उन्हें प्रसन्नता वर्धक समाचार देंगे कि उन्होंने जिस उद्देश्य से हमें उत्पन्न किया वो पूर्ण होने को है। किंतु हमारी एक छोटी सी भूल ने सारा प्रयोजन बिगाड़ दिया। अब क्या मुँह कर लेकर जाएँगे माता श्री के पास? अब हमारी माता श्री हमें राह दिखाएँगी। शीघ्र ही दैवत्य वृक्ष सनियों के सम्मुख उपस्थित हुए। तुम्हारी इस घनघोर असावधानी के कारण एक बार पुनः पिताश्री विवर का उद्देश्य बाधित हो गया। हमसे भूल हो गई माताश्री। तब तुम्हारे पास सप्तऋषियों की भी शक्तियाँ थी। यदि तुम चाहते तो उसी क्षण सप्तऋषियों को बंदी बना लेते या उनका वध कर डालते। पिताश्री के एकाएक सामने आ जाने से हम बौखला गए थे। माताश्री, इसलिए तुरंत ही कुछ सूझा नहीं। और जब तक सूझता तब तक सप्तऋषि हमें शाप दे चुके थे। सप्तऋषि भविष्य में भी हमारे कार्य में बाधक बन सकते हैं, क्योंकि संपूर्ण ब्रह्मांड में केवल उन्हीं में हमें रोक पाने की क्षमता है। फ़िलहाल उनसे भयभीत होने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि कुछ सप्ताह तक तारामंडल पर शनि की छाया का कुछ प्रभाव टालने के लिए सप्तऋषि कठोर यात्रा में, कठोर साधना में जुट गए हैं। अब यह सोचना है कि इस शाप को काटा किस प्रकार जाए। हाँ किंतु शाप को उसे देने वाला ही काट सकता है। अब सप्तऋषि तो शाप की काट बताने से रहे। हमारी सारी मेहनत और योजना पर पानी फिर चुका है। नहीं, यमा सारी मेहनत पर नहीं। हमारे पुत्र सप्तऋषियों में से वे शक्तियाँ प्राप्त कर चुके हैं, जिनके बल पर पिताश्री सप्तऋषियों की सप्तव्यूह रचना की कैद से बाहर आ सकते हैं। केवल उनका शाप उनकी राह का रोड़ा बन गया है। यदि इस शाप का कोई तोड़ ढूंढा जा सके तो हमारी समस्या हल हो सकती है। और इसका उपाय मेरे पास है। पिताश्री, आप अति शीघ्र वह उपाय हमें बताएँ पिताश्री। मैं इस छाया रूप में यहाँ अधिक समय तक नहीं रोक सकता। अतः ध्यानपूर्वक सुनो, यह उपाय सरल नहीं है। वो चाहे कितना भी कठिन क्यों ना हो नाना श्री, हम अपने प्राणों की बाजी लगा देंगे। वो उपाय है स्वर्ग की अमर देव कन्याओं से विवाह। इस विवाह के पश्चात तुम्हें देव कन्याओं के शरीर में स्थित अमृत की प्राण शक्ति प्राप्त होगी। यह प्राण शक्ति उनके शरीर के चारों ओर एक रक्षा कवच का कार्य भी करती है। साधारण प्राणी से स्पर्श कर ले तो वो तुरंत ही राख के ढेर में परिवर्तित हो जाए। इस प्राण शक्ति के कारण सप्तऋषि से सीखी शक्तियों का प्रयोग करने के पश्चात भी उनके शाप के कारण तुम्हारी मृत्यु तुरंत नहीं होगी। किंतु तुम जितना अधिक उनकी शक्तियों का प्रयोग करोगे, उतने ही वृद्ध एवं अक्षम होते चले जाओगे और अंततः मृत्यु को प्राप्त होगे। तब तुम्हें अपनी सीमित शक्तियों का प्रयोग करके सप्तऋषियों के पंजे से मुझको स्वतंत्र करना होगा। अब रहा प्रश्न तुम्हारी संतानों का तो शाप के कारण तुम शारीरिक रूप से संतानोपत्ति में अक्षम हो चुके हो। किंतु जिस प्रकार सप्तऋषियों के पसीने से मेरी पुत्रियों ने तुम्हें उत्पन्न किया, उसी प्रकार तुम भी अपनी छाया के प्रभाव से देव कन्याओं से संतानें उत्पन्न कर पाओगे।
परंतु तुम केवल एक एक संतान ही उत्पन्न कर पाओगे और वो संतान केवल पुत्र के रूप में होगी, क्योंकि पुत्रियाँ तुम्हारी उन शक्तियों के तेज व बल को बर्दाश्त नहीं कर पाएँगी जो तुम्हें सप्तऋषि से प्राप्त हुई हैं। तुम्हारे पुत्रों के आठ वर्ष का होने पर उनकी शक्तियाँ भी तुम्हारी शक्तियों के समकक्ष हो जाएँगी। किंतु ध्यान रहे, पुत्र प्राप्ति के साथ ही देव कन्याओं द्वारा प्राप्त प्राण शक्ति को तुम तुरंत खो दोगे और तब अपनी शक्तियों का प्रयोग करने पर तुम तुरंत ही वृद्ध होकर मृत्यु को प्राप्त हो जाओगे, क्योंकि तुम्हारे जीवन का आधार यही प्राण शक्ति होगी, जिसे या तो तुम संतान प्राप्ति में लगा दोगे या अपनी शक्तियों का प्रयोग करने में। अब मैं चाहता हूँ, कार्य सरल नहीं है, किंतु तुम्हें इसे अपने पराक्रम एवं दृढ़ इच्छा शक्ति से सरल बनाना होगा। अपनी असफलता की व्यवस्था से भरे दैवत्य लौट पड़े। स्वर्ग से देव कन्याओं का हरण करना सचमुच सरल नहीं होगा। हमें पूरी योजना से कार्य करना होगा और इस कार्य में थोड़ी सी भी चूक नहीं होनी चाहिए। अग्नि, वरुण, वायु, व्योम, पृथ्वी और युद्ध के देवता सेनानायक अयोध्या के पुत्र अग्नु, वरु, नभ, वयु, प्रथ एवं देवयुद्ध। बहुत दिनों से इच्छा थी कि पृथ्वी के भ्रमण की, आज पूर्ण होगी। आहा, आज मैं माता श्री पृथ्वी की गोद में उतरूँगा। प्रणाम माता श्री सभी देवों के निवास के लिए स्वर्ग निर्मित किया गया है और देवलोक के नियमानुसार आपकी आज्ञा पर मुझे भी स्वर्ग में जाना पड़ा, अन्यथा मैं आपके ही पास रहता। अरे, उधर देखो, किसी राज्य की सेना है, ये किससे युद्ध करने जा रहे हैं? ऋषि प्रस्थ की सेना विजयी हो, तुकड़ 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 तुकड़। ऋषि प्रस्थ की जय। ये तो ऋषि प्रस्थ की सेना है। मुझे तुम्हारी ये चुनौती मंजूर है। दोनों सेनाएँ आमने सामने आ गई थी। तुम्हारे पीछे भी एक नदी है सेनापति जग, जंगजीत एवं मेरे और मेरी सेना के पीछे भी। हम में से जो दूसरे की सेना को खदेड़ कर पीछे नदी में ढकेल देगा, वो विजयी माना जाएगा और दूसरा अपनी पराजय स्वीकार करेगा। तुम्हारी चुनौती का मुँह तोड़ जवाब दूँगा, क्योंकि यह युद्ध राज्य एवं राज्य व व्यक्ति की मान प्रतिष्ठा एवं सम्मान की रक्षा के लिए लड़ा जा रहा है, जिसे तुम्हारे राजा के अहंकारी पुत्र ने हमारे राज्य की ब्राह्मण कन्या का हरण करने की चेष्टा करके भंग किया है। तुम्हारे राजा के पुत्र का मुँह काला कर उसे तो तुरंत मृत्यु के घाट उतार दिया गया है, किंतु प्रतिशोध की भावना से भरी तुम्हारी राज्य, राजा की सेना को भी सबक सिखाना आवश्यक है, ताकि भविष्य में कोई भी दुराचारी किसी नारी की ओर अपनी कुदृष्टि न डाले। यह युद्ध तो बड़ा रोमांचक होता लग रहा है। इस युद्ध को देखना होगा, इसके लिए इस स्थान से उत्तम कोई और स्थान नहीं हो सकता। बाहुबली शस्त्रपति सेनापति जंगजीत अपने और अपनी सेना के इरादों के फौलाद के साथ शत्रु सेना पर टूट पड़ा। आक्रमण करो! दैवत्य योजना बनाने में जुट गए। स्वर्ग तक पहुँचने में हमें कोई बाधा नहीं आएगी, किंतु स्वर्ग में प्रवेश के साथ ही देवता हमारे लिए बाधक बन जाएँगे और देवताओं से युद्ध सरल नहीं होगा। हाँ, हमें अपनी पूरी शक्ति झोंकनी होगी। हमें योग बल से अपनी सेना उत्पन्न करनी होगी, जो देवताओं का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करेगी। हमारी सेना चारों ओर से स्वर्ग पर आक्रमण करेगी। जिस क्षण ये सेना युद्ध में व्यस्त होगी, उस समय हमारा कार्य होगा स्वर्ग में प्रवेश कर देव कन्याओं तक पहुंचकर उनका हरण करना। फकाक!
सहसा ही शिठ ने जो दृश्य देखा था, उसे अपनी आँखों और अपने भाग्य पर भरोसा नहीं हुआ। क्या बात है शिठ? तुम हमें चुप रहने को क्यों कह रहे हो? चुप रहो। अतर, उफ, मुझे अपने भाग्य पर विश्वास नहीं हो रहा। आखिर क्या हुआ? वो देखो, इंद्रधनुषी तितलियाँ। यहाँ प्राण संकट में पड़े और तुम्हें तितलियाँ देखने की पड़ी है। मूर्ख, उधर देख, भूमि पर पड़े उस गिरगिट को। ये गिरगिट इन तितलियों को पकड़ने की चेष्टा कर रहा था और अनाया ऐसी इस प्रयास में जलकर भूमि पर गिर पड़ा। भूल गए नाना श्री ने बताया था कि देवकन्याओं के शरीर के चारों ओर एक प्राण शक्ति का आवरण होता है, जिसे स्पर्श कर हर कोई साधारण व्यक्ति, साधारण प्राणी तो जिसे स्पर्श कर कोई साधारण प्राणी तो जलकर ही भस्म हो जाए। वो गिरगिट उसी दिव्य ऊर्जा को स्पर्श करके मरा है। वो तितलियों के वेश में देव कन्याएँ हो मूर्खो। क्या देव कन्याएँ? पकड़ो उन्हें, हाथ से ना जाने पाए। ये सुनहरी अवसर जो भाग्य से हमें मिला है, हाथ से निकल लेना पाए। छपाक! अब हम इन्हें इनके असली रूप में देख पाएँगे। हमने तो सोचा भी ना था कि भूख लगते ही पका पकाया फल हमारी झोली में आ गिरेगा। ये दुष्ट अन्य तितलियों को पकड़ने के स्थान पर केवल हमारे पीछे लग गए। शायद इन्हें आभास हो गया है कि हम देवकन्याएँ हैं। हम अफसर यहाँ पराग कण एकत्रित करने आती है जिसकी सुगंध से स्वर्ण महकता है, स्वर्ग महकता है। अति शीघ्र यहाँ से स्वर्ग को कूच करो। वो जाने ना पाए। घने बादलों की ओट ले लो। वो बादलों में चली गई हैं। अंगर ने तीव्र ऊष्मा मेघों में फेंकी। मैं अपनी ऊष्मा से इन बादलों को ही सुखा डालता हूँ। देखता हूँ वो कैसे छुपी रह पाती है इनमें। खंगाल डालो बादलों का चप्पा चप्पा। वो रही। उन्होंने हमें देख लिया। वो हमें नहीं छोड़ेंगे। स्वर्ग द्वार अधिक दूर नहीं है। साय साय। मैं यहाँ की नमी को सघन करके ठोस बर्फ़ में बदल देता हूँ। देव कन्याएँ ठोस बर्फ़ में कैद हो गई। हा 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 हमें देव कन्याएँ मिल गई। हे ईश्वर, मदद कर। ये क्या? इस कैद को किसने तोड़ा? इंद्र के वज को नहीं पहचाना दुष्टों। देव कन्याओं की ओर अपनी कुदृष्टि डालने से पूर्व अग्नि के विषय में भी ना सोचा कि जलाकर भस्म कर देगा। वायु तुम्हें उठाकर ब्रह्मांड के ऐसे निर्जन कोने में फेंकेगा कि जहाँ से जीवन पर्यंत निकल नहीं पाओगे। ओ ताड़! व्योम देवता ने एक विशाल काय पिंड को लस्या पर खींच मारा। इंद्र के ऐरावत के मस्तक की चोट से शिट भी दूर जाग रहा। शाबाश ऐरावत, थम! देव कन्या स्वर्ग में प्रवेश कर गई थी। जाओ, उन दुष्टों को रोको। देवसेना कोलाहल मचाती हुई स्वर्ग से बाहर निकली। मारो मारो मारो, दुष्टों का अंत करो। देवसेना की प्रत्यंचाओं से सहस्त्रों बाण छूट निकले। साय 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 साय। सहस्त्र सहस्त्रों बाणों को समेट कर उनकी दिशा दैवत्यों की ओर मोड़ने में वरुण देवता ने एक पल भी न लगाया था। खच, उफ! लस्या का तो सिर ही धड़ से जुदा हो गया। निकलो यहाँ से। उन्होंने मेरा सिर धड़ से जुदा कर दिया। दैवत्यों ने लस्या के कटे सिर एवं धड़ को समेटा और भाग खड़े हुए।
इंद्र ने देव सेना को उनके पीछे से जाने से रोक दिया। ठहरो, कोई उनके पीछे नहीं जाए। किंतु देवेंद्र, उन दुष्टों का वध आवश्यक है। आपका कहना ठीक है देवाग्नि, किंतु वस्तु स्थिति पर विचार करो। उनके एक साथी का सिर धड़ से जुदा होने के पश्चात धड़ भी जीवित था और सिर भी। वो साधारण दैत्य नहीं थे। हमें इस विषय पर मंत्रणा करनी होगी और पता लगाना होगा कि वो कौन थे और क्यों देव कन्याओं का हरण करना चाहते थे। हम देव कन्याओं को लिए बिना क्यों लौट रहे हैं? हम अमर भले ही ना सही, किंतु चिरन किंतु चिरंजीवी हैं। अर्थात हमारे पास लंबी आयु है और उस आयु के समाप्त होने तक हमें कोई मार नहीं सकता। तुम फ़िलहाल चुप रहो लस्या। भले ही देवता तक हमारा वध नहीं कर सकते, किंतु वो हमारे टुकड़े टुकड़े कर सकते हैं। हम अभी युद्ध की स्थिति में नहीं है। समय की प्रतीक्षा करो, हम बहुत शीघ्र लौटेंगे। देवपुत्रों के पास अब समय नहीं था। ये ये तुम क्या कर रहे हो देवा? ये सब क्या है? सृजन। कैसा सृजन देवा? ब्रह्मा जी की सृजन शक्ति से मैंने इस कृत्रिम गर्भाशय को तैयार किया है। इस कृत्रिम गर्भाशय की विशेषता यह है कि यह नौ माह के स्थान पर केवल नौ छड़ों में ही एक भ्रूण को शिशु में विकसित कर देगा। नौ छड़ों में शिशु उत्पन्न हो जाए, हो गए। वो सब तो ठीक है, किंतु हम इन शिशुओं का क्या करेंगे? वो भी बताऊँगा, किंतु ये शिशु अपर्याप्त है। मुझे ऐसे हज़ारों शिशुओं की आवश्यकता है। देवा, तुमने हमें क्यों बुलाया है? परियों से तुम्हें क्या काम है देवा? तुम्हारी सभी जिज्ञासाएँ कुछ ही समय में शांत हो जाएँगी। अग्नु, वरु, नभ, व्यू, प्रथ, युतक, ये कृत्रिम गर्भाशय केवल शिशुओं को ही उत्पन्न नहीं करता, ये अच्छे शक्तियों का सृजन भी करता है और मुझे एक प्रलंकारी विनाशकारी शक्ति का सृजन करना है। इस शक्ति के सृजन के लिए मुझे तुम छह देवों, पुत्रों और परियों की भी आवश्यकता है। क्या आप सभी मुझे इस शक्ति के सृजन हेतु अपना सहयोग देने के लिए तैयार हैं? अवश्य तैयार हैं, किंतु हे देव, हमें करना क्या होगा? स्वर्ग की रक्षा हेतु अपना समर्पण, स्वर्ग पर महासंकट मंडरा रहा है। आपको मेरे साथ तुरंत इस सृजन शक्ति में प्रवेश करना होगा। युद्ध के देवता का पुत्र होने के कारण आप सभी देव पुत्रों एवं परियों की रक्षा का दायित्व मेरे कंधों पर है और जो भीषण संकट हमारे ही कारण उत्पन्न हो गया है, उसके अंत के लिए अब सृजन होगा। इस महाबली, महापराक्रमी महाशक्ति का, जिसका नाम है भोकाल, PRATHAM BHOKAL. अगला रोमांच कैसे हुआ परिजन। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यही समाप्त करते हैं और मिलते हैं PRATHAM BHOKAL SERIES की अगली कॉमिक्स परिजन्म में। क्या किसी की रक्षा के लिए मुझे जीवन भर नरक भोगना होगा? क्या ब्रह्मा जी ने इसलिए किया है? परिजन्म। RAJ COMICS में पढ़िए महाबली भोकाल की जन्म गाथा। तो चलिए दोस्तों, धन्यवाद।